हेलो दोस्तों, आइए स्टार्ट करते हैं आज की हमारी क्लास। आज की क्लास में हम करेंगे practice set. इसमें हम One liner question करेंगे। जितने ज़्यादा क्वेश्चन हो सकते हैं हम इस सीरीज में कवर करेंगे। ये सभी परीक्षाओं के लिए इंपॉर्टेंट है, स्पेशली ये रेलवे के लिए बनाई गई है। जो भी रेलवे के एग्जाम होने वाले हैं ये उनके लिए इम्पोर्टेंट है। तो हम इसमें जितने ज़्यादा हो सके उतने क्वेश्चन कवर करेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है, रेडियो सक्रियता की खोज किसने की? तो रेडियो सक्रियता की खोज किसने की थी? ये की थी हेनरी बेक्यूरेल ने। किसने की थी रेडियो सक्रियता की खोज? ये की थी हेनरी बेक्यूरेल ने। नेक्स्ट है, हाइड्रोजन का आविष्कार किया था। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा गया था। तो किसने किया था हाइड्रोजन का आविष्कार? ये किया था कैवेंडिश ने। किसने किया था हाइड्रोजन का आविष्कार? ये किया था कैवेंडिश ने। ये एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है, ये पूछा भी जाता है एग्जाम में, इंपॉर्टेंट है, आगे भी पूछा जा सकता है ये। नेक्स्ट है, नोबेल पुरस्कार विजेता प्रथम भारतीय कौन थे जिनको नोबेल पुरस्कार मिला था? किनको मिला था? ये रविंद्रनाथ टैगोर को मिला था। किस क्षेत्र में मिला था? इनको साहित्य में मिला था। किसमें मिला था? साहित्य में नोबेल पुरस्कार जो है किसको मिला है? रविंद्रनाथ टैगोर को है। ये प्रथम भारतीय थे जिनको नोबेल पुरस्कार मिला था। नेक्स्ट है, आगा खां कप जुड़ा है तो किससे जुड़ा है? ये हॉकी से जुड़ा हुआ है। कौन सा कप है? आगा खां कप है जो कि हॉकी से संबंधित है। नेक्स्ट है, लाल बहादुर शास्त्री जी की समाधि कहलाती है। तो कौन सी समाधि है इनकी? ये है विजय घाट। क्या कहलाती है इनकी समाधि? ये विजय घाट के नाम से जानी जाती है, लाल बहादुर शास्त्री की समाधि स्थल। नेक्स्ट है, ओटावा राजधानी है। तो ओटावा है वो कहाँ की राजधानी है? ये कनाडा की राजधानी है। कौन सी है कनाडा की राजधानी? ओटावा है। नेक्स्ट है, बड़ागा जनजाति है। बड़ागा जनजाति है ये कहाँ है? ये तमिलनाडु राज्य में पाई जाती है। कौन सी? बड़ागा जनजाति। नेक्स्ट है, संसार में सबसे ऊंचा बांध है। तो सबसे ऊंचा बांध कौन सा है संसार का? ये है रोग्युवस्की। कौन सा है? रोग्युवस्की है जो कि उज्बेकिस्तान में है। और भारत का सबसे ऊंचा बांध कौन सा है? ये है टिहरी बांध। कौन सा है? टिहरी बांध है। कहाँ पे है? उत्तराखंड में है। और कौन सी नदी पर है? ये भागीरथी नदी पर है। कौन सा है? टिहरी बांध है, उत्तराखंड में है और भागीरथी नदी पर स्थित है। ये भारत का सबसे ऊंचा बांध है। नेक्स्ट है, वाद्य यंत्रों में सबसे पुराना यंत्र है। कौन सा है जो सबसे पुराना है? ये है वीणा। कौन सा है? वीणा है जो कि भारतीय वाद्य यंत्रों में सबसे पुराना है। नेक्स्ट है, हॉकी मैच खेलने का सामान्य समय होता है। तो कितने मिनट तक खेलते हैं ये? सत्तर मिनट तक इसका सामान्य समय होता है हॉकी मैच का।
नेक्स्ट है, स्वतंत्रता प्राप्ति के पश्चात भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का पहली बार विभाजन हुआ। कब हुआ था? ये 1969 में जो है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का विभाजन हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गरासिया जनजाति है, ये कहाँ पर पाई जाती है गरासिया जनजाति? ये राजस्थान की एक जनजाति है। कहाँ पर है गरासिया? राजस्थान में है। नाटो का मुख्यालय है कौन सा है? ये ब्रुसेल्स में है नाटो का मुख्यालय। क्या है नाटो का मुख्यालय? ये है ब्रुसेल्स। किस समय राग भैरवी का गायन सर्वाधिक उपयुक्त माना जाता है? तो किस समय माना जाता है? ये जो सुबह का प्रहर है, ये राग भैरवी के लिए जो सर्वाधिक उपयुक्त माना जाता है। नेक्स्ट है, अंग्रेजी साप्ताहिक पत्रिका फ्रंट लाइन किस समाचार पत्र समूह का प्रकाशन है? तो किसका है? ये हिंदू का है। नेक्स्ट है, अलंग नामक प्रसिद्ध शिप स्क्रैपिंग यार्ड है, कहाँ पर है? ये गोवा में है। नेक्स्ट है, पाकिस्तान के साथ हुए 1965 के युद्ध के समय ये भारत के राष्ट्रपति थे। कौन थे? एस राधाकृष्णन। नेक्स्ट है, विश्व का सबसे पुराना रेलवे स्टेशन है, कौन सा है? ये लिवरपूल का जो है सबसे पुराना रेलवे स्टेशन है। द लास्ट सफर नामक प्रसिद्ध पेंटिंग के कृतिकार है, कौन है इसके कृतिकार? ये है लियोनार्डो द विंसी। नेक्स्ट है, तीन विशिष्ट सेवा पदक है, कौन कौन से है ये तीन? ये है परम विशिष्ट सेवा मेडल, दूसरा है अति विशिष्ट सेवा मेडल एवं तीसरा है विशिष्ट सेवा मेडल। ये जो है तीन विशिष्ट सेवा मेडल है। नेक्स्ट है, विश्व का सबसे लंबा प्लेटफॉर्म है, कौन सा है विश्व का सबसे लंबा प्लेटफॉर्म? इतने दिन तक तो जो है उत्तरपुर का, उत्तर प्रदेश में जो गोरखपुर रेलवे प्लेटफॉर्म है ये विश्व का सबसे लंबा हुआ करता था, लेकिन अब जो है कौन सा बन गया है? ये कर्नाटक राज्य के हुबली में श्री सिद्धरूदा रेलवे स्टेशन जो कि है 1.5 किलोमीटर के साथ दुनिया का सबसे लंबा रेलवे प्लेटफॉर्म जो है बनाया गया है। कहाँ पे? कर्नाटक में बना दिया गया है। इसका उद्घाटन हुआ कहाँ पे? ये हुबली में है। कौन सा रेलवे स्टेशन है? हुबली है। भारतीय रेलवे दक्षिण पश्चिम रेलवे जोन हुबली अब सबसे लंबा प्लेटफॉर्म होने के कारण Guinness book of world record में दर्ज है। कौन से में है? Guinness book of world record में जो है सबसे लंबा प्लेटफॉर्म होने का जो है इसको दर्जा दे दिया गया है। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश में गोरखपुर प्लेटफॉर्म जो है ये क्या है? यह दूसरा रेलवे सबसे लंबा प्लेटफॉर्म हो गया है। और तीसरा कौन सा है? कोरल केरल में जो है कोल्लम जंक्शन, ये जो है तीसरा सबसे लंबा प्लेटफॉर्म है।
नेक्स्ट है, जब दिन और रात बराबर होते हैं तो सूर्य की किरणें प्रत्यक्ष गिरती है। कहाँ पर गिरती है? ये भूमध्य रेखा पर गिरती है। कब गिरती है? जब दिन और रात बराबर होते हैं तो सूर्य की किरणें जो है सीधी है भूमध्य रेखा पर गिरती है। प्रथम औद्योगिक ओलंपिक खेल आयोजित किए गए थे। कहाँ आयोजित किए गए थे? ये एथेंस में आयोजित किए गए थे। कौन से प्रथम आधुनिक ओलंपिक खेल है? कौन से प्रथम आधुनिक ओलंपिक खेल जो है कहाँ आयोजित किए गए थे? ये एथेंस में आयोजित किए गए थे। एज you like it लिखी है किनकी पुस्तक है? ये है विलियम शेक्सपियर की। कौन सी है? एज you like it किनकी बुक है? विलियम शेक्सपियर की है। नेक्स्ट है, प्रथम एशियाई खेल का मेजबान था कौन था? ये था भारत। प्रथम एशियाई खेलों का मेजबान कौन था? ये भारत था। माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली प्रथम भारतीय महिला थी कौन थी? ये थी बछेंद्री पाल। इंपॉर्टेंट है, इनसे क्वेश्चन पूछा जाता है एग्जाम में। सनी डेज लिखा गया है, ये भी इंपॉर्टेंट बुक है, बहुत बार एग्जाम में पूछी गई है। तो किनके द्वारा लिखी गई है? ये सुनील गावस्कर के द्वारा लिखी गई है। कौन सी है? सनी डेज है। नेक्स्ट है, प्रसिद्ध असमी लोक नृत्य का नाम है, क्या है? बिहू। बिहू जहां भी नाम आए वो कहाँ का होगा? वो असम का लोक नृत्य होगा। इंपॉर्टेंट है, बिहू से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं। मदुरई स्थित है, कहाँ पर है? ये तमिलनाडु में स्थित है। सामाजिक पराकाष्ठा की स्थिति है, कैसी है? ये आदर्श स्थिति है। नेक्स्ट है, सेनेगल की राजधानी है। सेनेगल की राजधानी कौन सी है? ये है डकार। कौन सी है सेनेगल की राजधानी? ये डकार है। ओडिसी किस राज्य का लोकप्रिय नृत्य है? कहाँ का है? ये उड़ीसा का है। नेक्स्ट है, सागा दावा किस धर्म का पर्व है? कहाँ का है? ये बौद्ध धर्म का पर्व है। लाइफ ऑफ पाई नामक पुस्तक के लेखक है कौन है? ये है येन मार्टल। कौन है लाइफ ऑफ पाई के पाई जो लाइफ ऑफ पाई पुस्तक है उसके लेखक कौन है? ये है येन मार्टल। नेक्स्ट है, माले किस देश की राजधानी है? कहाँ की है? ये मालदीव की है। जो राजधानी कौन सी है? माले है। नेक्स्ट है, दक्षिण मध्य रेलवे का मुख्य कार्यालय है, कौन सा है? दक्षिण मध्य रेलवे का कार्यालय ये है सिकंदराबाद में। नेक्स्ट है, वेलूर किस नदी के तट पर है? जो वेलूर है वो किस नदी के तट पर है? ये है यागाची नदी के तट पर। कहाँ का है ये? तमिलनाडु राज्य के वेलूर जिले में स्थित एक नगर है। कौन सा है? वेलूर है। भूदान आंदोलन प्रारंभ किया, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, किन्होंने प्रारंभ किया था? ये आचार्य विनोबा भावे ने इसको है प्रारंभ किया है। कौन सा है? भूदान आंदोलन है। नेक्स्ट है, कर्नाटक का मतलब होता है, क्या होता है? ये होता है लहरदार भूमि से जो है, क्या है कर्नाटक का मतलब क्या है? लहरदार भूमि।
नेक्स्ट है, राष्ट्रीय आहार संस्थान स्थित है, कहाँ स्थित है? ये हैदराबाद में स्थित है। भारत के राष्ट्रपति बनने से पहले भारत रत्न पुरस्कार मिला था, तो किनको मिला था भारत रत्न पुरस्कार उनके राष्ट्रपति बनने से पहले? ये दिया गया है डॉक्टर जाकिर हुसैन एवं डॉक्टर एस राधाकृष्णन को। नेक्स्ट है, मॉन्ट्रियल संलेख या प्रोटोकॉल संबंधित है। जो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल है वो किससे संबंधित है? ये है ओजोन परत के शरण से। किसके? जो ओजोन परत का जो अवक्षय हो, हो, हो रहा है, अवक्षय या ओजोन परत का जो संरक्षण है उससे संबंधित है। कौन सा है? मॉन्ट्रियल, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल जो है ओजोन अवक्षय से संबंधित है। अंतरिक्ष में जाने वाला प्रथम मानव था, कौन था? ये था यूरी गागरिन। कौन था अंतरिक्ष में जाने वाला प्रथम जो है? ये है यूरी गागरिन था। ऑस्ट्रेलिया की राजधानी है, क्या है? कैनबरा है। ऑस्ट्रेलिया की राजधानी क्या है? कैनबरा है। कोरियोग्राफी है, कोरियोग्राफी किससे संबंधित है? ये है संगीत नृत्य की करण कला से। किससे संबंधित है? ये नृत्य से, जो नृत्य कला है उससे संबंधित है, नृत्य की करण कला से संबंधित है। नेक्स्ट है झूम है। झूम क्या है? कृषि का एक तरीका है। क्या है झूम? कृषि का एक तरीका है। गुगली किस खेल से संबंधित है? ये है क्रिकेट से संबंधित है। खेलों की जितनी भी शब्दावलियां हैं वो आपको याद करनी चाहिए, सारी की सारी एग्जाम में पूछी जाती है, सारी इंपॉर्टेंट है। संतूर है, संतूर क्या है? एक वाद्य यंत्र है। नेक्स्ट है, अरुणाचल प्रदेश की राजधानी है, क्या है? ये ईटानगर है। मिशनरीज ऑफ चैरिटी के संस्थापक है, कौन है? ये मदर टेरेसा है। मदर टेरेसा किसकी संस्थापक है? ये मिशनरीज ऑफ चैरिटी की संस्थापक है। रिचर्ड एटनबरो की फिल्म गांधी में महात्मा गांधी का पात्र निभाया, तो ये एग्जाम में पूछा गया था, प्रीवियस ईयर जो railway group D के एग्जाम हुए थे उसमें पूछा गया था कि महात्मा गांधी का किरदार है वो किन्होंने निभाया था? ये बेन किंग्सले ने निभाया था। भौतिक विज्ञान में पहला नोबेल पुरस्कार जीतने वाले व्यक्ति है, कौन है? ये विलियम रॉन्टजन है। तो भौतिकी में भी पूछा जाता है, रसायन शास्त्र में भी SSC में पूछा गया कि पहली बार किसको मिला था, तो भौतिकी में है पहला नोबेल पुरस्कार जीतने वाले व्यक्ति कौन थे? ये थे विलियम रॉन्टजन थे। नेक्स्ट है, फिल्म मानसून वेडिंग का निर्देशन किया, किसने किया था? मीरा नायर ने। नेक्स्ट है, प्रसिद्ध उपन्यास आधे अधूरे के लेखक है, कौन है? मोहन राकेश।
नेक्स्ट है, दक्षिण ध्रुव पर पहुंचने वाला सर्वप्रथम व्यक्ति है। तो कौन गया था दक्षिण ध्रुव पर सबसे पहले? ये है रोआल्ड एंडुडसेन। कौन गया था? रोहाल एमुंडसेन जो है नॉर्वे के है, ये गए थे। और भारत के कौन गए थे दक्षिण ध्रुव पर पहले पहुंचने वाले भारतीय कौन थे? ये थे जे के बजाज। कौन थे? ये भारतीय सेना में कर्नल रह चुके थे पहले। तो ये कौन थे? ये जे के बजाज थे जो कि भारतीय थे, जो दक्षिण ध्रुव पर पहली बार गए थे। तो ये आज का हमारा practice set था जिसमें One liner question हमने किए हैं। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए थैंक यू.